अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों का सब कैटेगरी बनाए जाना जायज, सुप्रीम कोर्ट ने राज्यों को दिया अधिकार। देश की शीर्ष अदालत सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को एससी एसटी वर्ग को आरक्षण में आरक्षण देने के मामले में बड़ा फैसला सुनाया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि दलितों और आदिवासियों में पिछड़ी जातियों को राज्य आरक्षण के भीतर अधिक आरक्षण दे सकते हैं। यह निर्णय सुप्रीम कोर्ट की एक संविधान बेंच ने किया है। सर्वोच्च अदालत ने कहा कि राज्य एससी एसटी को दिए जाने वाले आरक्षण के भीतर ऐसी जातियों को ज्यादा प्राथमिकता दे सकते हैं जो आर्थिक सामाजिक रूप से अधिक पिछड़ गई हैं। कोर्ट ने कहा कि राज्यों को कोटा के भीतर कोटा देने के लिए एससी एसटी में सब कैटेगरी बनाने का अधिकार है। अदालत के फैसले के बाद यह तय हो गया है कि राज्य सरकारें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति श्रेणियों के लिए सब कैटेगरी बना सकती है। राज्य विधानसभाएं कानून बनाने में सक्षम होंगी। Chief justice D Y Chandrachud, justice B R Gavai, justice Vikram Nath, justice Bela M Trivedi, justice Pankaj Mithal, justice Manoj Mishra और जस्टिस सतीश चंद्र शर्मा की बेंच ने फैसला सुनाया। जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा कि एससी एसटी कोई एक एक सजातीय समूह नहीं है और इस बात के सबूत भी हैं। उन्होंने कहा कि आरक्षण के भीतर आरक्षण देने से संविधान के अनुच्छेद चौदह का उल्लंघन नहीं होता। उन्होंने कहा कि इस मामले में छह निर्णय पहले भी आ चुके हैं और सभी में इस बात को माना गया है कि आरक्षण के भीतर आरक्षण देना सही है। कोर्ट ने यह निर्णय सुनाने के साथ ही साफ कर दिया है कि किसी एक जाति को सौ प्रतिशत आरक्षण ना दिया जाए। साथ ही कोर्ट ने यह साफ किया, आरक्षण के भीतर आरक्षण देने के दौरान जातियों को सूची से अंदर बाहर करने का निर्णय तुष्टिकरण के लिए ना लिया जाए। हालांकि जस्टिस बेला त्रिवेदी ने इस फैसले से असहमति जताई है। उन्होंने कहा कि यह देखा गया है कि आंध्र प्रदेश और पंजाब जैसे राज्यों में स्टेट वाइज reservation के कानूनों को हाई कोर्ट्स ने असंवैधानिक बताया है। आर्टिकल तीन सौ इकतालीस को लेकर यह कहा गया है कि इसमें कोई संदेह नहीं है कि राष्ट्रपति की अधिसूचना अंतिम मानी जाती है। केवल संसदीय कानून बनाकर सूची के भीतर किसी वर्ग को शामिल या बाहर करती है। अनुसूचित जाति कोई साधारण जाति नहीं है, यह केवल आर्टिकल तीन सौ इकतालीस की अधिसूचना के जरिए अस्तित्व में आई है। अनुसूचित जाति वर्गों जनजातियों का एक मिश्रण है और एक बार अधिसूचित होने के बाद एक समरूप समूह बन जाती है। राज्यों का सब क्वालिफिकेशन आर्टिकल तीन सौ इकतालीस दो के तहत राष्ट्रपति की अधिसूचना के साथ छेड़छाड़ करने जैसा होगा। बता दें कि कोटा के भीतर कोटा का मतलब है आरक्षण के पहले से आवंटित प्रतिशत के भीतर एक अलग आरक्षण व्यवस्था लागू करना। यह मुख्य रूप से यह सुनिश्चित करने के लिए किया जाता है कि आरक्षण का लाभ समाज के सबसे पिछड़े और जरूरतमंद समूह तक पहुंचे, जो आरक्षण प्रणाली के तहत भी उपेक्षित रह जाते हैं। इसका उद्देश्य आरक्षण के बड़े समूह के भीतर छोटे कमजोर वर्गों का अधिकार सुनिश्चित करना है कि वे आरक्षण का लाभ उठा सके। उदाहरण के लिए अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के भीतर अलग अलग समूह को आरक्षण दिया जा सकता है ताकि उन समूह को ज्यादा प्रतिनिधित्व और लाभ मिल सके जो सामाजिक या आर्थिक रूप से ज्यादा वंचित हैं।